नमस्कार दोस्तों, और Study with Gyan Prakash में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। 11 अगस्त 2023 को सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद आप लोगों ने देखा कि प्राइमरी से बीएड हट गया और इसके बाद बीएड के लिए जो सिनेरियो है वो काफ़ी कुछ चेंज हो गया। कुछ राज्य ऐसे भी हैं जहां पर सुप्रीम कोर्ट की ओर से बीएड को राहत मिल गई, लेकिन अभी भी वर्तमान में कई सारी भर्तियां हैं जिसमें अभी तक क्लियर नहीं हो पाया कि बीएड रखा जाएगा या नहीं रखा जाएगा। जैसे कि KVS के बारे में बात करें, बिहार शिक्षक भर्ती के बारे में बात करें, तो बीएड को अभी भर्ती से बाहर नहीं किया गया है, लेकिन अब क्या होगा इसके बारे में अभी कुछ क्लियर भी नहीं है। फिलहाल बीएड के लिए एक रिव्यू फाइल की गई है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो रिव्यू फाइल की गई सुप्रीम कोर्ट में, ये deveshsharma की ओर से फाइल की गई है, जिसमें रिस्पोंडेंट बनाया गया है Union of India Secretary Ministry of Education को यहाँ पर रिस्पोंडेंट के रूप में माना गया है। फिलहाल अब इस पर जो सुनवाई होनी है उसकी अभी कोई डेट नहीं आई है। 16 सितंबर को ये रिव्यू फाइल की गई है। इतना ज़रूर है कि इसके बाद ये जो टीम है जो कि बीएड के लिए काम कर रही है, ये टीम KVS पहुंची और KVS से उन्होंने रिक्वेस्ट किया है कि जब तक रिव्यू जो है फाइनल ना हो जाए, जब तक उस पर सुनवाई ना हो जाए, तब तक जो रिजल्ट है प्राइमरी का उसे डिक्लेयर नहीं किया जाए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि KVS का रिजल्ट क्लेरिफिकेशन और रिव्यू पर सुनवाई तक जारी न किया जाए। इसके लिए 2 बजे, मतलब 22 घंटे पहले की बात है ये, फिलहाल कल ये टीम पहुंची थी और फिलहाल जो लेटेस्ट अपडेट है उसके मुताबिक, जो KVS से जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक रिजल्ट को जो है क्लेरिफिकेशन तक होल्ड किया जाएगा। मतलब KVS भी अभी फ़िलहाल कोई रिस्क लेना नहीं चाहता है, तो इसके लिए अब वर्तमान में स्थिति ये बनी कि जो KVS का रिजल्ट है वो रिव्यू तक नहीं आएगा। यहाँ पर दोस्तों ये टीम इसलिए भी काम कर रही है और इस पर भी काम कर रही है कि जो भी चीज़ें मतलब यहाँ पर जो आदेश आया 11 अगस्त को, ये 11 अगस्त से लागू हो, उसके पहले की भर्तियों पर ये लागू ना हो, इसके लिए भी यहाँ पर प्रयास किया जा रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पश्चिम बंगाल से सिलेक्टेड बीएड साथियों के साथ बीएड मुद्दे पर चर्चा हुई, जजमेंट 11 अगस्त से लागू हो, इसको लेकर सीनियर एडवोकेट से भी चर्चा की जा रही है। तो मतलब यहाँ पर जो पुरानी भर्तियाँ जो 11 अगस्त से पहले शुरू हो चुकी हैं उस पर सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट लागू ना हो, इसके लिए भी जो है टीम काम कर रही है। फिलहाल सभी बीएड को शुभकामनाएं। अगर ऐसा होता है तो भी मतलब तब भी जो है काफ़ी फ़ायदा आप लोगों को हो जाएगा। और ऐसी भर्तियां जो कि पहले से गतिमान हैं, बिहार शिक्षक भर्ती, KVS और, और भी कई सारी हैं, तो उसमें भी आपको जो अवसर है वो मिल जाएगा, तो ये अच्छी बात है। आगे बढ़ते फ्रेंड्स और बात करेंगे यहाँ पर हम लोग अब यूपी टीजीटी पीजीटी के बारे में। आपको पता ही है कि आज की तारीख है 19 सितंबर और 17 सितंबर को पत्थर गिरजाघर के सामने जो छात्र हैं उन लोगों ने प्रोटेस्ट किया हुआ है और प्रोटेस्ट में उन्होंने ये बात रखी है कि फ़िलहाल जो विज्ञापन जारी हुआ था एक साल पहले, उस विज्ञापन पर जल्दी कार्रवाई हो, आयोग का गठन जल्दी हो और नए विज्ञापन को जारी किया जाए। इसके लिए उन्होंने विज्ञप्ति सौंपी है। मुझे लगा कि ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट हो सकती है आप लोगों के लिए, क्योंकि यह टीजीटी पीजीटी एग्जाम से जुड़ी हुई है। फिलहाल वर्तमान में अगर देखा जाए तो आयोग का गठन अभी हुआ नहीं है, बिल्डिंग अभी तक तय नहीं हो पाई है। ऐसी स्थिति में अब टीजीटी पीजीटी का जो एग्ज़ाम है वो 2022 2023 में हो पाएगा, इस पर भी फ़िलहाल संशय लगता है। फ़िलहाल आपके पास थोड़ा वक्त है और क्या करेंगे आप, आपके पास बस एक ही काम है कि आप अपनी तैयारी को और पुख्ता करते रहें, बिकॉज ऑफ सीटें बड़ी कम हैं। ठीक है, परीक्षा जब भी होगी तो प्रतियोगिता बड़ी घनी होने वाली है, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से वैकेंसी भी नहीं आ रही है, थोड़ी सी वैकेंसी है और उस पर भी जो है मतलब ये स्थिति है, तो निश्चित रूप से जितनी अच्छी आपकी तैयारी होगी सिलेक्शन के चांसेस भी उतने ही ज़्यादा होंगे। उम्मीद है कि जनवरी में या फिर फरवरी में परीक्षा जा सकती है। और बात करें तो आज एपीएस का विज्ञापन भी जारी होने वाला है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की वेबसाइट पर ये अभी फ़िलहाल अपडेट नहीं आई है, मतलब ये अभी शुरू नहीं हुआ है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये सुबह के लगभग सात बजे हैं और लेकिन आज इसका जो विस्तृत विज्ञापन है जारी हो जाएगा। इसके बाद आवेदन की जो प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, आपको बताना चाहेंगे यहाँ पर मुख्य सेविका से संबंधित भी एक नोटिस यानी कि नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसमें बताया गया है कि जो Admit Card हैं आ गए हैं और इसकी जो परीक्षा होगी वो 24 सितंबर को होगी और दो पालियों में होगी, 10 से 12 और 3 से 5, दो पालियों में होगी। ठीक है, तो इसके लिए जो Admit Card हैं वो जारी हो चुके हैं 18 सितंबर को। जो अभ्यर्थी हैं वो अपनी फीस जमा करके U P triple S C dot G V dot in website पर जाकर अपना जो Admit Card है उसको डाउनलोड करके फिर उसके बाद जो उसमें डिटेल्स दी गई हैं उसको पढ़ के अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की न्यूज़ अपडेट। अगर सेशन आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा। लगातार सबसे नई खबरों के लिए और सत्यापित खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। और चलते चलते आपको बताना चाहेंगे कि अगर आपके लिए एक समस्या बन चुका है कि आप पीईटी में करंट अफेयर की तैयारी कैसे करें, तो मैं आप लोगों से बताना चाहूँगा कि पीईटी के लिए आप लोग मई से लेकर सितंबर तक का जो करंट अफेयर है उसको अच्छे से तैयार करें। मई से अगस्त तक का एक कंबाइंड पीडीएफ मैंने यहाँ पर तैयार किया हुआ है। इसमें आपको कई सारी रीडिंग टिप्स भी दी गई है कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। साथ ही साथ सारे जो करंट अफेयर हैं मई से लेकर और अगस्त तक वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको दे दी गई हैं। अब बचा सितंबर, तो सितंबर के लिए पीडीएफ तैयार हो रही है और जैसे ही महीना पूरा होता है ये रिलीज़ कर दी जाएगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सारी जानकारी दे दी गई है, ज़्यादा पेजेस नहीं है, कुल 134 पेज में ही आपको जो है आ, सारी चीज़ें मिल जा रही हैं। और बाकी जो क्वालिटी है वो आप यहाँ पर खुद ही देख सकते हैं कि जो पीडीएफ आपको मिलेगी इसका प्रिंट आउट लेके आप सबसे अच्छी तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको लेने के लिए आप लोग वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन और पहला कमेंट बॉक्स है उसको चेक कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।